हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप PRICE ACTION में STRATEGY यूज करके PROFIT बना सकते हैं, यानी PRICE ACTION STRATEGY जो कि आपको PROFIT बनाने में HELP करेगा। इस टॉपिक के ऊपर हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तो अगर आप स्टॉक मार्केट से PROFIT बनाना चाहते हैं तो अल्टीमेटली एट लास्ट आपको PRICE ACTION यूज करना ही पड़ेगा। विदाउट PRICE ACTION यूज किए हुए आप मार्केट से PROFIT नहीं बना सकते हैं, PROFIT बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। तो चलिए हम देखते हैं कि कैसे हम PRICE ACTION को यूज करते हुए मार्केट से अपने लिए PROFIT निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले PRICE ACTION को यूज करते हुए हमें क्या फाइंड करना, सबसे पहले हमें फाइंड करना मार्केट के ट्रेंड को। और मार्केट में कितने टाइप के ट्रेंड होते हैं? सबसे पहला होता है आपका अप ट्रेंड, जिसमें प्राइस आपका एकदम ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखता है। दूसरा होता है आपका साइडवेज ट्रेंड, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेंज बाउंड मूव ही बोलते हैं। जब मार्केट आपका रेंज में ट्रेड करने लगे तो इसी को हम लोग साइडवेज ट्रेंड या फिर रेंज बाउंड मूव बोल सकते हैं। इसमें प्राइस आपका एक पर्टिकुलर रेंज के बीच में मूव करता हुआ दिखेगा। और तीसरा ट्रेंड होता है आपका डाउन ट्रेंड, जिसमें प्राइस आपका काफ़ी तेज़ी से नीचे साइड की तरफ जाता है, इसी को हम लोग बोलते हैं डाउन ट्रेंड। तो सबसे पहले हमें PRICE ACTION को यूज करते हुए क्या फाइंड करना है कि अभी आपका अप ट्रेंड है, साइडवेज ट्रेंड है या फिर डाउन ट्रेंड है। अगर हम ट्रेंड आइडेंटिफाई कर लिए तो लगभग 30 टू 50% मेरा काम वहीं पे कंप्लीट हो जाता है। फिर हम ट्रेंड को फॉलो करते हुए उसके हिसाब से अपने लिए ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हैं, अपने लिए एंट्री पॉइंट फाइंड कर सकते हैं। तो ये सब कुछ हम यहाँ पे आसानी से कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले हमें PRICE ACTION की मदद से ट्रेंड को फाइंड करना होगा। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि हम ट्रेंड को कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, फिर उसके बेसिस पे हम कैसे ट्रेड इनिशिएट करेंगे। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं कि प्राइस आपका क्लियर कट ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। क्या ये अप ट्रेंड है जो कि हमें चाहिए होगा? तो अप ट्रेंड को हम आइडेंटिफाई कैसे करेंगे? जब भी आपको अप ट्रेंड देखने को मिलेगा वहां पे आपको हायर हाई और हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन दिखना चाहिए। ये हमें हिंट देता है कि जो अप ट्रेंड हम खोज रहे हैं वो अप ट्रेंड में ये चीज़ होना चाहिए, ये कैरेक्टर होना चाहिए। तो यहाँ पे हम देखते हैं ये कैरेक्टर बिल्डअप हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो सबसे पहले आगे का मूव के बारे में हमें नहीं पता है। सबसे पहले यहाँ पे मार्केट अपना लो फॉर्म किया है, ठीक है, हमने लो मार्क कर दिया। फिर प्राइस ऊपर गया, यहाँ पे अपना एक हाई फॉर्म किया। फिर प्राइस ऊपर आया, यहाँ पे अपना लो फॉर्म किया। ये जो लो फॉर्म किया प्रीवियस लो से ऊपर देख सकते हैं, प्रीवियस लो इस लेवल करीब है, ये लो यहाँ पे फॉर्म किया है। तो that means to यहाँ पे क्या फॉर्म हो रहा है, हमारा हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। मतलब हमें क्या चाहिए था, हायर हाई और हायर लो, मतलब एक पैटर्न तो यहाँ पे हमें मिल गया हायर लो। अब हमें देखना है कि हायर हाई पैटर्न बना रहा है कि नहीं बना रहा है। तो यहाँ पे हम प्रीवियस हाई को मार्क कर लेते हैं। अब जैसे ही प्रीवियस हाई को ब्रेक करके ऊपर निकल गया तो हमें क्या कंफर्म हो जाएगा कि यहाँ पे आपका हायर हाई पैटर्न का भी फॉर्मेशन हो गया, यानी प्रीवियस हाई के ऊपर नया हाई बना दिया है। तो जैसे ही इस हाई के ऊपर प्राइस निकलेगा और क्लोजिंग देगा, देख सकते हैं यहाँ पे क्लोजिंग दे दिया, मतलब कंफर्म हो गया कि यहाँ पे आपका क्या फॉर्म हो गया, हायर हाई। अब इसके ऊपर प्राइस कहाँ तक जाता मुझे नहीं पता, लेकिन यहीं पे मेरा हायर हाई पैटर्न का कंफर्मेशन दे दिया है। अब यहीं पे हम क्या करेंगे, अपना बाई साइड की तरफ जो भी हमें ट्रेड लेना उस तरफ यहाँ पे हम अपना एंट्री ले लेंगे। और उसके बाद जो भी यहाँ पे लो फॉर्म हुआ है, ये लो मेरा क्या काम करेगा, ये लो काम करेगा मेरा एसएल के रूप में, स्टॉप लॉस मेरा उससे जो भी प्रीवियस लो बना है वो मेरा स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। तो यहाँ पे मेरा एसएल डिफाइन हो गया, एंट्री पॉइंट डिफाइन हो गया। अब यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक कहाँ पे करेंगे, जब तक ये आपका हायर हाई और हायर लो पैटर्न कंटिन्यू है तब तक हम यहाँ पे इस ट्रेड को कंटिन्यू करते रहेंगे। जैसे ही ये ट्रेंड ब्रेक होगा, चाहे बाई करने के साथ ही ब्रेक हो गया या फिर एक दो मिनट बाद ब्रेक हुआ, जब भी ब्रेक होगा तब हम अपना प्रॉफिट बुक करेंगे। जब तक ये कंटिन्यू है तब तक हमें कोई छेड़खानी नहीं करना है। तो यहाँ पे देखिए आपका अप ट्रेंड कंटिन्यू है, आपका ऊपर में हायर लो और हायर हाई पैटर्न यहाँ पे हमें कंटिन्यू देखने को मिल रहा है। क्लियर कट आपका नीचे में हायर लो, ऊपर में हायर हाई देखने को मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पे एक लो बना है, अब क्या होना चाहिए था, दूसरा लो इससे ऊपर बनना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, जो हायर लो पैटर्न है वो काफी हद तक ब्रेक हो गया, क्लोजिंग नहीं दिया लेकिन काफी हद तक ब्रेक हो गया और हमें अच्छा खासा प्रॉफिट भी मिल गया। तो फॉर द सेफ्टी पर्पस यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहीं पे हम अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे, यहीं पे हम एग्जिट कर लेंगे मार्केट से। तो इस तरीके से है हम सिर्फ price action की हेल्प से क्या कर रहे हैं, एक हमने सटीक अप ट्रेंड को आइडेंटिफाई किया, उसके बेसिस पे ट्रेड लिया। अब यहाँ पे क्या हो सकता है, कई बार कि आपको हायर हाई देखने को मिल जाएगा लेकिन हायर लो देखने को नहीं मिलेगा। वैसे में हमें अवॉइड करना, वैसे में ये STRATEGY इस्तेमाल नहीं करना। कई बार आपको हायर लो देखने को मिल जाएगा लेकिन हायर हाई नहीं मिलेगा, तो भी हमें अवॉइड करना। यहाँ पे हमें दोनों एक साथ चाहिए, हायर हाई भी चाहिए हायर लो भी चाहिए, दोनों में से एक मिल जाए काम नहीं चलेगा, हमें दोनों चाहिए, तब ये क्लियर कट अप ट्रेंड देता है और तभी अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखाता है। तो इस तरीके से यहाँ पे आप price action को यूज करते हुए अपने लिए ट्रेडिंग सेटअप तैयार कर सकते हैं और ये चीज़ आपको प्रॉफिट बनाने में HELP करेगा। आगे हम और भी एग्जांपल लेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि यहाँ पे आप जो ट्रेड लेंगे वो आपका होगा स्विंग ट्रेडिंग, या फिर आप चाहो तो फ्यूचर ऑप्शंस में भी लंबे समय तक के लिए ट्रेड कर सकते हो। लेकिन अगर आप इसको डिलीवरी में बाई करते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको इंतजार करना होगा। ये नहीं होगा कि हमने आज बाई किया कल जाके यहाँ पे हमें प्रॉफिट मिल जाएगा, तो उसके लिए हमें थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। तो इन द मीन टाइम आप यहाँ पे एक फ़ायदा भी इसका उठा सकते हो। साथ ही साथ अगर आपके पास पहले से पोर्टफोलियो बना हुआ है तो आप इसका भी फायदा उठा सकते हो। कैसे फायदा उठा सकते हो? आप यहाँ पे इसको प्लेज कर सकते हो, प्लेज का फायदा उठा सकते हो। तो यहाँ पे आप जो प्लेज करेंगे उसके लिए आप धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे आपको धन को प्रेफर करने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि वहाँ पे आपको हेयर कट बहुत मिनिमम लगता है, यानी सिर्फ आपको 20% का हेयर कट लगता है। अगर आपने इसको बाई किया है या फिर आपके पास पहले से पोर्टफोलियो पड़ा हुआ है 1 लाख तक का, तो यहाँ पे आपको सिर्फ 20% डिडक्ट होगा, आपके पास 80,000 मिल जाएगा एफ एन ओ में ट्रेड करने के लिए, जिसमें आप फ्यूचर ऑप्शंस में आसानी से ट्रेड कर सकते हैं। जबकि दूसरी जगह अगर हम बात करें तो यही हेयर कट आपका रहता है 30%, 35%, मतलब वहाँ पे आपको सिर्फ 70,000 या 65,000 का फंड मिलेगा ट्रेड करने के लिए अगर आपके पास 1 लाख का पोर्टफोलियो है तो, जबकि धन आपको 80,000 तक का फंड दे देता है। बाकी वही अगर हम बात करें तो इसके लिए चार्जेस कितना लगता है, चार्जेस भी यहाँ पे आपको काफ़ी मिनिमम लगता है, सिर्फ आपको 12.5 रुपीज़ प्लस जीएसटी ये चार्जेस आपको यहाँ पे पे करना होता है, जबकि दूसरे जगह इससे डबल या फिर कई ज़्यादा हायर चार्जेस आपको पे करने पड़ जाते हैं। तो अगर आपको प्लेज फैसिलिटी का फ़ायदा उठाना है तो आप धन के साथ अपना Demat account ओपन कर सकते हैं। पहले से Demat account है तो आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं, नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप धन में अपना ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म ओपन करके इस प्लेज फैसिलिटी का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमें और सारे एग्जाम्पल को देखना है। तो यहाँ पे देखिए हम आ गए भारती एयरटेल के डेली चार्ट पे। तो यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हैं, यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है कि आपको डेली चार्ट ही इस्तेमाल करना। आप जो भी टाइम फ्रेम में ट्रेड करते हैं उसके बेसिस पे आप ट्रेड कर सकते हैं price action को आइडेंटिफाई करते हुए। तो अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, यहाँ पे आपका एक हाई बना है, उसके बाद प्राइस आपका नीचे आया, फिर यहाँ पे आपका एक लो बना है, फिर प्राइस ऊपर गया, यहाँ पे आपका एक हाई बना है। That means to क्या फॉर्म हुआ, लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। और अगर हमें डाउन ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना है सही मायने में, तो डाउन ट्रेंड में हमें क्या दिखना चाहिए, ऊपर में लोअर हाई दिखना चाहिए और नीचे में आपका लोअर लो दिखना चाहिए। ये दो ट्रेंड हमें क्या इंडिकेट करता है, ये दो ट्रेंड हमें इंडिकेट करता है कि मार्केट में क्लियर कट डाउन ट्रेंड है, जहां पे आप सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करके प्रॉफिट बना सकते हो, price action को यूज करके प्रॉफिट बना सकते हो। तो यहाँ पे हम क्या करें, यहीं से प्राइस आपका नीचे आना स्टार्ट हो गया, मतलब हमें क्या मिल गया, लोअर हाई मिल गया। तो हम यहाँ पे इनिशिएट करके एंट्री ले सकते हैं सेल साइड की तरफ। नहीं तो अगर आप और सेफ जाना चाहते हो तो इस लोएस्ट पॉइंट को मार्क कर लीजिए। जैसे ही प्राइस इस लोएस्ट पॉइंट के नीचे आएगा, यहाँ पे आएगा, तो यहाँ पे भी हम क्या कर सकते हैं, हम एंट्री ले सकते हैं सेल साइड की तरफ, क्योंकि यहाँ पे हमें कंफर्मेशन मिल गया कि लोअर लो पैटर्न जो है वो हमें कंटिन्यू देखने को मिल गया, मतलब लोअर हाई और लोअर लो दोनों मिल गया। तो आप एंट्री चाहे इस लेवल पे ले लो या फिर आप यहाँ पे चाहे कहीं पे भी आप एंट्री ले सकते हो। उसके बाद जब तक लोअर हाई और लोअर लो पैटर्न कंटिन्यू है तब तक यहाँ पे हम अपना पोजीशंस होल्ड करेंगे, तब तक हम प्रॉफिट के लिए जाएंगे, हम अपना प्रॉफिट के लिए जाते रहेंगे।
तो देखिए यहाँ पे प्राइस आपका क्या फॉर्म कर रहा है, लोअर हाई और नीचे में लोअर लो पैटर्न को फॉलो करते जा रहा है। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे आपका एक हाई बना है। अब प्राइस इस हाई के नीचे होना चाहिए, लेकिन वैसा नहीं हुआ, इस हाई को ब्रेक करके ऊपर निकला। तो जैसे ही लोअर हाई पैटर्न यहाँ पे ब्रेक हुआ, हम क्या करेंगे, यहीं पे हम अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे, यानी यहीं पे हम अपना जो हमने सेल किया था उसको हम बाई करके मार्केट से एग्जिट कर लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे हम अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। हम जो एंट्री लिए यहाँ पे या फिर यहाँ पे ले सकते हैं और हम प्रॉफिट बुक करेंगे इस पर्टिकुलर लेवल पे, यानी अच्छा खासा यहाँ पे हम इस तरह का प्रॉफिट अपना बुक करें और स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा सा यहाँ पे हम अपना रख सकते हैं, इस पॉइंट के करीब अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं। तो इस तरीके से आप price action को यूज करते हुए सिर्फ आपको मार्केट के ट्रेंड को फाइंड करना, उसके बेसिस पे आप अपना ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम एक और एग्जांपल देख लेते हैं जहाँ पे साइडवेज मार्केट है। तो यहाँ पे देखिए प्राइस आपका ऊपर गया, यहाँ पे हाई बना है, फिर नीचे आया, यहाँ पे लो बना है, फिर ऊपर गया इसी के आसपास, यहाँ पे आपका हाई बना, फिर नीचे आया, यहाँ पे आपका लो बना। मतलब दोनों लो भी आपका एक बराबर है और दोनों हाई भी आपका एक बराबर है। तो इन दोनों को ज्वाइन करते हुए हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और यहाँ पे हमने क्या देखा कि प्राइस आपका एक रेंज में मूव कर रहा। रेंज में मूव करने का मतलब है कि ये आपका कौन सा ट्रेंड है, ये आपका साइडवेज ट्रेंड है। अब साइडवेज ट्रेंड में हमें कैसे ट्रेड करना है ये आपको आना चाहिए और ये चीज़ आपको बहुत बार देखने को मिलेगा। तो इसमें हम दोनों तरफ तैयार रहेंगे। अगर प्राइस हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलता है, फॉलो अप बाइंग आता है, तो हम बाई साइड की तरफ यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। अगर इसको ब्रेक करके नीचे आता है तो हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और इस तरफ यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। और सेल साइड की तरफ जाते हैं, ये पॉइंट मेरा एसएल रहेगा, बाई साइड की तरफ जाते हैं तो ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। तो यहाँ पे सेल साइड की तरफ ब्रेकआउट दिया है तो हम इसी लेवल के आसपास क्या करेंगे, हम अपना एंट्री लेंगे सेल साइड की तरफ और ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। फिर हम इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं आसानी से, प्रीवियस स्विंग लो को यहाँ पे हम इस्तेमाल कर सकते हैं टारगेट के लिए। और इसके बाद अभी चाहे तो हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के जरिए आगे अपने टारगेट को कंटिन्यू कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे भी आपका रेंज बाउंड मूव दिखने लग गया तो यहाँ पे भी हम क्या कर सकते हैं, पोजीशंस को एग्जिट कर सकते हैं अगर अभी तक हमने एग्जिट नहीं किया तो। तो इस तरीके से आप साइडवेज मार्केट में भी ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो मैंने आपको बता दिया कि अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज ट्रेंड में आप कैसे price action को यूज करते हुए ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हैं, कैसे एंट्री ले सकते हैं जो कि आपको प्रॉफिट बनाने में हेल्प करेगा। तो ये सब कुछ आपको ध्यान में रखना है। सो, उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।